बोजपुरी की टॉप एक्ट्रस में गिने जाने वाली काजल रागवानी की तबियत इन दिनों ठीक नहीं चल रही है बेशक वो खुद को फिट रखने के लिए जिम में खूप पसीना बहाने के साथ साथ अपनी डायेट पर पूरा ध्भान देती है इसके बावजूद उन्हें एक गंधीर बीमारी हो गई है जिसका खुलासा उन्होंने खुद किया है और इस वजह से उनका वजन भी बरता जा रहा है दरसल उन्हें PCOD है PCOD एक ओवरी संबंधित बीमारी होती है जिसके कारण लड़कियों के हार्मोन असंतुलन की स्कुति उत्पन होने लगती है ऐसे में महिलाओं के शरीर में फीमेल हार्मोन की बजाए मेल हार्मोन का अस्तर जादा बढ़ने लगता है PCOD होने पर अंडाशे में कई गाठे बढ़ने लगती है गाजल ने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए लिखा I am not overly reactive मैं पिछले देर साल से इस बेमारी से ग्रसित हूँ ये सारे लक्षट मुझे दिख रहे हैं इसमें छुपाने और शर्माने जैसा कुछ नहीं है आपको बता दें कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं एक बार PCOD हो जाए तो उसके बाद महिलाओं को हमेशा इसे साथ लेकर चलना पड़ता है हाला कि सही लाइफ स्टाइल और डायेट इसे मात देने में मददगार साबित हो सकता है काजल के इस पोस्ट के बाद उनके फैंस के कमेंट्स की बाढ़ा गई और सभी काजल के जल्द ठीक होने की दूआ कर रहे हैं साथी फैंस उन्हें आराम करने की सलहा भी दे रहे हैं न्यूस्टेस्ट